गुड मॉर्निंग साथियों, और आज जो वीडियो है ये काफ़ी ख़ास है और इसमें जो है हम बताएँगे कि किस तरह जो अभी जो गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ थी उसके कारण जो रिजर्व कैटेगरी हैं उनको काफ़ी नुकसान हो रहा था, उनके काफ़ी हक जो है ना वो अपने हकों से वंचित किए जा रहे थे। खास करके इसके बारे में मैंने पहले भी वीडियो बनाया है, लेकिन जब इसके तह तक हम लोग पहुँचे तो हमने कई सारी विसंगति को पाया था। तो चलिए पहले आज देख लेते हैं आज की खबर को कि BPSC में वेटिंग लिस्ट प्रकाशित करने का मामला उठा। तो अब क्या है कि विधानसभा में, बिहार विधानसभा के पहले सत्र में मंगलवार को विपक्ष के हंगामे के बीच ध्यानाकर्षण के तहत दो महत्वपूर्ण मुद्दे सदस्यों ने उठाए। विधायक जनक सिंह समेत संजीव चौरसिया, अरुण कुमार सिन्हा, ज्ञानेंद्र कुमार ज्ञानू ने सरकार का इस ओर ध्यान आकृष्ट कराया कि यूपीएससी की तर्ज पर ही BPSC में भी ऐच्छिक विषयों में मानक मूल्यांकन नीति स्थापित करते हुए वेटिंग लिस्ट प्रकाशित की जाए। कहा कि BPSC में अपने स्थापना काल से लेकर आज तक ऐच्छिक विषयों में न तो मानक मूल्यांकन नीति का की व्यवस्था रखी है, न ही वेटिंग लिस्ट प्रकाशित करती है। फलस्वरूप चयन में असंतुलन होता है। सरकार की ओर से प्रभारी मंत्री श्रवण कुमार ने इस पर सरकार का वक्तव्य रखने के लिए आसन से समय की मांग की। दूसरे ध्यानाकर्षण के तहत कांग्रेस विधायक दल के नेता अजीत शर्मा ने आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग के साथ भेदभाव का मामला उठाया। कहा कि राज्य में सात आरक्षण श्रेणी है, इनमें से चार श्रेणियों की आयु सीमा में छूट, बैकलॉग का लाभ तथा बिहार तक सीमित रखा जाता है, लेकिन आर्थिक रूप से पिछड़े वर्गों के अभ्यर्थियों को इनमें से कुछ भी नहीं लाभ नहीं दिया जाता है। इस ध्यानाकर्षण के जवाब के लिए भी प्रभारी मंत्री श्रवण कुमार ने आसन से मोहलत ली। अब देखिए, BPSC के जो चेयरमैन है ना, वो पिछड़ा वर्ग आयोग में तलब किए गए हैं। तो पटना राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष डॉक्टर भगवान लाल सहनी ने भी वेटिंग लिस्ट रिजल्ट को लेकर BPSC के अध्यक्ष को तलब किया। BPSC के जवाब से असंतुष्ट पिछड़ा आयोग वर्ग ने वर्ग में 2 अगस्त 2021 को सुनवाई की तिथि निश्चित की गई है। डॉक्टर भगवान लाल सहनी ने वेटिंग रिजल्ट न दिए जाने के मसले को प्राकृतिक न्याय के विपरीत माना है। विदित हो कि स्केलिंग पद्धति और प्रतीक्षा सूची के मामले को दिल्ली विश्वविद्यालय में सहायक प्रोफेसर के रूप में कार्यरत बालेंद्र कुमार ने उठाया था। बालेंद्र कुमार ने प्रसन्नता व्यक्त करते हुए बताया कि आने वाले दिनों में कुछ बेहतर होने की ज़रूरत है। बालेंद्र जी को बहुत बहुत बधाई, उन्होंने काफ़ी अच्छी लड़ाई लड़ी है और हम लोग भी उनके साथ जो है ना अनुशासित रूप से शामिल हैं। और जो ख़ास बात इसमें यह है ना कि जब वेटिंग लिस्ट नहीं आती है तो होता क्या है, जो आरक्षित वर्ग के जो कैंडिडेट्स हैं उनका काफ़ी ज़्यादा लॉस हो जाता है। होता क्या है, जो मान लीजिए कि कोई छप्पन से उनसठ BPSC में आरक्षित वर्ग का व्यक्ति जो है वो सेलेक्टेड है, वो साठ से बासठ में फिर अच्छे रैंक में सेलेक्ट हो गया तो 56 टू 59 उसने खाली कर दी।
तो इस तरह से एक सीट जो खाली हुई, तीन साल चार साल बाद वैकेंसी आती है और बैकलॉग को नहीं जोड़ने के कारण आरक्षित वर्ग की जो सीटें है वो खाली ही रह जाती है। तो इससे उनका जो रिप्रेजेंटेशन है, स्वाभाविक रिप्रेजेंटेशन है, वो नहीं मिल पाता है जो जो उनको मिलना चाहिए। चलिए और भी बातें होगी, अभी तो पहले इस न्यूज़ को देखिए। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।